दो बहनों की कहानी, सपनों की उड़ान, सोनी बड़ी बहन, जिम्मेदार, आत्मनिर्भर, लेकिन बहुत संवेदनशील। गुड़िया, छोटी बहन, चुलबुली, स्वतंत्र विचारों वाली, सपने देखने वाली। रात का समय, दोनों बहनें अपने कमरे में बैठी हैं। सोनी किताब पढ़ रही है और गुड़िया खिड़की से बाहर देख रही है।
दीदी, देखो, आज रात का आकाश कितना सुंदर है। लगता है जैसे सारे तारे मेरी ओर देख रहे हों। मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं भी किसी दिन ऊंचाइयों तक पहुंच सकती हूँ।
तुम हमेशा ऐसे ही सोचती हो, गुड़िया। लेकिन क्या तुम समझती हो कि सिर्फ सपने देखने से कुछ नहीं होता? मेहनत करनी पड़ती है।
और अगर मेहनत का रास्ता बहुत मुश्किल हो तो क्या हम उसे छोड़ दें?
नहीं, हम उसे नहीं छोड़ सकते। लेकिन हमें ध्यान रखना चाहिए कि मुश्किलें हमें मजबूत बनाती हैं।
दीदी, देखो, ये फॉर्म है। मुझे लगता है कि मैं इस प्रतियोगिता में भाग लूंगी। मैं नृत्य करना चाहती हूँ और मुझे यकीन है कि मैं जीत सकती हूँ।
लेकिन गुड़िया, तुमने पहले कभी ऐसा नहीं किया। क्या तुम तैयार हो?
हाँ, दीदी, अगर मैंने कोशिश नहीं की तो मैं जान ही नहीं पाऊंगी कि मैं कितना कर सकती हूँ।
ठीक है, अगर तुम सच में चाहती हो तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। लेकिन याद रखना, हार और जीत से ज्यादा जरूरी है कि तुम अपनी पूरी मेहनत डालो।
मुझे करना है, मुझे अपनी बहन को गर्व महसूस कराना है।
मंच पर नृत्य शुरू करती है। हालांकि कुछ गलतियां होती हैं, लेकिन वह पूरी कोशिश करती है। जब प्रदर्शन खत्म होता है, वह थकी हुई लेकिन खुश होती है।
तुमने बहुत अच्छा किया, गुड़िया। तुमने अपनी पूरी कोशिश की और यही सबसे बड़ा जीत है।
दीदी, जीतने से ज्यादा मजा तो उस राह में था जिस पर चलने का हौसला मैंने तुमसे लिया।
कुछ महीने बाद गुड़िया एक नई प्रतियोगिता में जीत जाती है। दोनों बहनें खुशी से झूम रही हैं।
दीदी, देखो, मैंने जीत लिया। और तुमने हमेशा मुझे सिखाया कि अगर गिर भी जाऊं, तो फिर से उठकर चलना चाहिए। तुम्हारी वजह से ही मैं आज ये कर पाई हूँ। मुझे यकीन था कि तुम कर सकती हो। तुमने जो रास्ता चुना, वही सबसे सही था। तुमने हमेशा अपनी मेहनत और आत्मविश्वास से मुझे प्रेरित किया है। यही तो बहनों का साथ होता है। हम एक दूसरे के सपनों को पूरा करने के लिए हमेशा खड़े रहते हैं।
ये कहानी बहन के रिश्ते की सुंदरता और समर्थन को दर्शाती है, जिसमें छोटी बहन अपने सपनों का पीछा करती है और बड़ी बहन उसे समर्थन देती है, चाहे रास्ता कितना भी कठिन क्यों न हो।